तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पाँच तरीके के लोग बताऊँगी जिनसे आपको लाइक बिल्कुल दूर रहना है। अगर ऐसे पाँच तरीके के लोग आपकी लाइफ में हैं तो भैया उनसे कट लो, ठीक है, वरना बाद में आप ही का नुकसान होगा, आपका मेंटल पीस हॉन्ट होगा। तो पहली बात तो देखो, पहली बात तो हमें आजकल की डेट में ना पीपल are so fake कि वो आपको आके डायरेक्टली बताएँगे कि नहीं लिसन, वो आपको डायरेक्टली आके नहीं बताएँगे कि मुझे तुमसे ये प्रॉब्लम है, let's just sort it out. वो क्या करेंगे कि वो आपको ऐसी कुछ नेगेटिव वाइब्स देने लगेंगे और वो देंगे भी नहीं। तो अगर किसी को आपसे प्रॉब्लम है ना तो आपको खुद ही से, हम इंसानों के अंदर होता है ना, खुद से एक वाइब नहीं अच्छी फील होती है हमें कुछ इंसानों से, ठीक है। तो जि, जिस इंसान से आपको अच्छी वाइब ना फील हो, जिनसे आपको लगे कि उनके आप उनके अराउंड होते हैं, उनसे बात करते हैं तो अपने आप ही कुछ चीज़ें नेगेटिव हो जाती हैं। तो इस तरीके के लोगों से आप बिल्कुल दूर रहें जो आपको नेगेटिव वाइब्स अगर वो दे भी नहीं रहे। बहुत बार इंसान बहुत स्वीट होने की कोशिश करता है आपके साथ, ठीक है, लेकिन मन से आपके लिए अच्छा नहीं सोचता है, लेकिन आपको उसके लिए बैड वाइब्स आने लगती है, आपको फील होने लगता है कि नो यार, something is wrong with this person. तो इस तरीके के लोग जिनसे आपको बुरी वाइब्स आती हैं, नेगेटिव वाइब्स आती हैं, बैड वाइब्स आती हैं, उन लोगों से आपको दूर रहना है। पहले तरीके के इंसान ये याद रखने हैं, ठीक है। सेकेंडली, सेकेंडली कौन से इंसान होते हैं जो आपके वक्त पर इमोशनली अवेलेबल नहीं होते हैं, उन इंसानों से आपको दूर रहना है, ठीक है। मैं ये मानती हूँ कि अगर जैसे कोई आपको फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं कर पाता है तो ठीक है, इट्स ओके, ठीक है। कोई आपको अगर फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन फाइनेंशियली देखो, फाइनेंशियली किसी को सपोर्ट करने के लिए उसके पास खुद के पास भी पैसा होना चाहिए, या आपको किसी को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। लेकिन एक सपोर्ट ऐसा होता है इमोशनल सपोर्ट, जो हर किसी चीज़ से बढ़कर होता है, ठीक है। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना होता है, उसके लिए आपको इमोशनली किसी को सपोर्ट करना होता है। वो इस तरीके से भी हो सकता है किसी की बात आप सुन लो, कोई परेशान है तो उसको इनविजिबल अपना कंधा दे दो या विजिबल भी, तो उस तरीके से। तो जो लोग आपको लगता है कि अगर आप बहुत इमोशनल होते हो या हो जाते हो या उनसे बात करके अपनी कोई भी दिल की बात या इमोशनल बात डिस्कस करते हो, तो वो you know they are not interested in listening. And secondly वो सुन के आपको ऐसा बोलते हैं, अरे यार छोड़ो ना, तुम तो हमेशा रोते रहते हो, छोड़ो ना, तुम तो हमेशा रोती रहती हो, आओ चलो पार्टी करते हैं, हर समय नेगेटिव मत रहा करो, हर समय रोती मत रहा करो, कुछ और बात करो, तुम तो यही सोचती रहती हो, इसीलिए जो है तुम ऐसी हो रही हो, ये वो। तो इस तरीके के लोग जो आपको you know emotionally support नहीं करते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, और आपकी जब उनको पता है कि यू आर गेटिंग इमोशनल और तब भी वो आपकी बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं है या फिर उनके पास टाइम नहीं है, उनके पास खाली टाइम है आपसे सुनने के लिए कि अच्छा हाँ बताओ कहाँ जा रही हो और नया क्या हो रहा है तुम्हारी लाइफ में, कहाँ घूम रही हो, कौन सी शॉपिंग कर ली है, अगला कहाँ पे घूमने के लिए चलना है, कौन सा डेस्टिनेशन पे चलना है। तो अगर वो सिर्फ आपसे इस टाइप की बात कर रहे हैं, लेकिन आप इमोशनल अगर हो, सेंसिटिव हो और आपको इमोशनली सपोर्ट नहीं कर सकते, जब आपको लगता है कि आपको किसी इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत है तब वो लोग नहीं खड़े, तो ऐसे लोगों से आप बिल्कुल किनारा कर लीजिए। ऐसे लोगों की आपको कोई लाइफ में ज़रूरत नहीं है। मैं अगर अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो मैंने सच बता रही हूँ, आज की डेट में मेरे अगर हार्डली अगर मैं याद करूँ, मुझे गिनने पड़ेंगे नाम, ठीक है। दोस्त मेरी लाइफ में दोस्त जैसे कोई लोग है नहीं, क्योंकि everybody is you know around me is interested in what new I am doing और यूट्यूब का कैसा चल रहा है कैसा नहीं चल रहा है। Nobody is really interested in asking me कि whether I am fine और नॉट. तो I am really not interested in these kind of people, ठीक है। तो अगर कोई भी ऐसे लोग हैं आपकी लाइफ में जो आपको इमोशनली सपोर्ट नहीं कर सकते, get rid of them, okay, you don't need anyone like this. Thirdly अगर हम बात करें तो बहुत सारे लोग होते हैं जो आपने देखा होगा आपके अगल बगल अनहेल्दी कंपटीशन में लगे रहते हैं आपके साथ। अनहेल्दी तरीके का कंपटीशन क्या होता है? अनहेल्दी कंपटीशन शोज जेलेसी, कि that they are jealous of you. वो जेलस ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं उससे हो सकते हैं, जेलस किसी भी चीज़ से कोई भी हो सकता है। तो अगर आपको लगता है कि कोई भी आपसे you know unhealthy तरीके का कंपटीशन में लगा हुआ है तो they are not good for you, ठीक है। They are not good for you, they are not good for your success, they are not you know happy seeing you, they are not you know good for your mental health. बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपने देखा होगा कि उन्होंने आपके पास कोई चीज़ देखी और अगले ही महीने या अगले ही पल उनको भी वही चीज़ चाहिए। इट इज़ नॉट कि वो उनको ज़रूरी है लेना या उनकी ज़रूरत है वो, it shows the unhealthy competition and the jealousy that they are having. तो ऐसे टाइप के लोग जो आपको पता है कि आपसे जलते हैं, अनहेल्दी तरीके का कंपटीशन रखते हैं, उन लोगों से दूर है। हैविंग सेड that, बहुत सारे लोग होते हैं ऐसे कि जिनको जैसे आपकी कोई चीज़ अच्छी लग गई, ठीक है, और मैं भी अपनी आम लाइफ में अगर मुझे किसी की कोई चीज़ अच्छी लग जाती है तो आई आस, अच्छा तुमने कहाँ से ली, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, I also I also want to buy it, भले मैं, मैं उसको खरीदूँ ही ना, ठीक है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं उनको वो चीज़ इसलिए चाहिए, भले वो कर्जे में आ जाए वो चीज़ लेके, ठीक है। अगर आपके पास दो लाख की कोई चीज़ है तो उनको वो चीज़ इसलिए चाहिए क्योंकि वो आपके पास है, आपको मैच करने के लिए उन्हें वो चीज़ चाहिए, भले वो उस चीज़ को ईएमआई पे खरीदे, चाहे सेकंड हैंड खरीदे, चाहे कर्जे में आ जाए, लेकिन आपको दिखाने के लिए आपसे अनहेल्दी कंपटीशन में, आपसे जेलसी में, वो जहाँ तक आपको मैच कर पाएँगे वो वहाँ तक मैच करेंगे, ठीक है। और मैं ये आपको एक बात बता दूँ कि आप खाली किसी का कंपटीशन, खाली चलो मटीरियलिस्टिक जो चीज़ है उससे तो कर सकते हो, लेकिन हर चीज़ में आप किसी का कंपटीशन नहीं कर सकते हो। तो ऐसे टाइप के जो लोग हैं जो आपको लगता है कि आपसे हर समय अनहेल्दी कॉम्प-, देखो एक दो बार की चीज़ तो समझ में आती है कि हमारे पास कोई चीज़ है वो सामने वाले के पास भी आ गई, डजेंट मैटर, लेकिन अगर ऐसा कॉन्स्टेंटली you know होने लगे, हर बार ऐसा होने लगे, तो आप समझ जाओ कि that person is in unhealthy competition with you. तो ऐसे लोगों से कट लो, अपना किनारा कर लो। वो क्या कहते हैं, एक लाइन थी ना कि समय, सही समय पर कट लेना चाहिए, चीज़ें सही रहती हैं, तो इस टाइप का कुछ है। और पांचवी चीज़ मैं ये बताऊंगी कि आप देखोगे ना, मैंने अभी बोला ना कि people are so fake these days कि अगर उनको आपसे कोई प्रॉब्लम है ना तो वो नेगेटिव वाइब्स पास करने लगेंगे, इनडायरेक्टली चीज़ें करने लगेंगे, लेकिन वो आपको सामने से आके बोलेंगे नहीं कि लिसन हमें ये प्रॉब्लम है, चलो ये मुझे तुम्हारे साथ ये दिक्कत है, इसको सॉर्ट आउट करते हैं, ठीक है। मेरी बहुत सारी फ्रेंडशिप्स इसी वजह से ख़राब हो गई, क्योंकि मैं आपको सच बताऊँ, honestly when I was struggling so much in my life, टू और थ्री इयर्स बैक और जो मेरे, जो मुझे लगता था कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, हालाँकि थे नहीं, वो हमेशा देवर you know मैं बता दूँ कि I had to drop my post graduation I took admission in M A I could not go because my father was not well but मेरे जो सारे दोस्त हैं उन्होंने पीजी भी किया और बहुत सारे कोर्सेज करे, सब करे, लेकिन I wasn't doing anything I wasn't I was not in job और मैं मैं आपको बता दूँ कि अपने दोस्तों में पैसा कमाने स्टार्ट करने वाली लड़की मैं आखिरी हूँ, या अपने दोस्तों में मैं आखिरी हूँ। मेरे सारे दोस्त मेरे से बहुत पहले से पैसे कमा रहे हैं और मेरे से अगर डिग्री की बात करें तो मेरे से बहुत ज़्यादा एजुकेटेड है। लेकिन मैं बता दूँ कि जब मैं बहुत अपने बुरे सिचुएशन में थी दो साल दो तीन साल पहले, बहुत चीज़ों से डील कर रही थी। I wasn't well physically also I was dealing with a lot of shit उस समय हर मेरा दोस्त मेरे से बहुत खुश था, मुझे उस कंडीशन में देख के, ठीक है? वो लोग मेरे से बहुत खुश थे क्योंकि उन्हें शायद ऐसा लगा था कि she can't do anything अब क्या ही कर लेगी ना। लेकिन आज की जो सिचुएशन है, आज उन्हें मुझे देख के पता नहीं I don't know दे वो लोग कट लिए सब लोग, ठीक है? सबके सब कट लिए। I don't know for what reasons वो इसलिए कट लिए क्योंकि दे कांट सी एनीथिंग ठीक है? उन्होंने ये और मैंने खुद ने ये इमेजिन कर लिया था कि मेरा कुछ नहीं हो सकता तो उन्होंने भी ये इमेजिन ही कर लिया था कि इसका कुछ नहीं हो सकता। वो बहुत सारे लोग ऐसे कहते हैं ना, जब आप कुछ अच्छा करने लगते हो तो लोग आपके पास आते हैं, लेकिन मेरे मेरी सिचुएशन में ऐसा उल्टा हुआ। जब से I am doing YouTube and everything या तो मेरे पास लोग आएँगे, वो यूट्यूब की बात करेंगे, ठीक है, ए ये होगा, या फिर जो मेरे पुराने दोस्त थे वो लोग कट लिए सब लोग, ठीक है। तो जब भी आप बुरी सिचुएशन में होते हो ना, खराब सिचुएशन में होते हो, लोग आपको देख के उनको सेटिस्फैक्शन हो जाता है, हाँ ये तो अब कुछ कर ही नहीं पाएगी, इसका तो हो गया बस, इसका तो हो गया बस, ठीक है ना। तो वही बात है कि जो लोग आपको you know unhealthy competition में आपसे लगे हुए हैं और आपके, आप उनके अराउंड अगर आप होते हो, आपको नेगेटिव एनर्जी फील होती है, क्योंकि ऐसे लोग जो होंगे वो आपसे मिलना नहीं चाहेंगे, जो लोग आपसे जेलस होंगे वो आपसे मिलना नहीं चाहेंगे, जो आपको देख के आप अगर कुछ भी करो किसी भी फील्ड में वो आपसे खुश नहीं होंगे तो वो आपसे मिलना नहीं चाहेंगे। पहली बात तो ये आप समझ लो, क्योंकि वो आपको देखेंगे तो उनको और जेलस फील होगा, ठीक है। तो इस तरीके के लोगों से आप वो क्या कहते हैं, चार गज की दूरी है ज़रूरी, इस तरीके के लोगों से, ठीक है। और अगर हम बात करें तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं, हाँ चलो मैंने कॉपी में देख लिया, ठीक है, मैंने लिखा हुआ है ताकि कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस ना हो जाए। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका माइंड सेट जो है, जिनकी विचारधारा आपसे मैच नहीं करती है, ठीक है, आपसे मैच ना करे तो उन लोगों के साथ आप ना रहें, क्योंकि फिर क्या होगा ना, आपके अलग व्यू होंगे, उनके अलग व्यू होंगे, आपका माइंडसेट अलग है, उनका माइंडसेट अलग होगा, तो वो आपको दिक्कत ही देगा, ठीक है। तो मेरा मानना लाइफ में यही है कि भले दो तीन दोस्त हों, ढंग के हों, ठीक है। मेरे साथ तो ऐसा ही हुआ है, मैं सच बताऊँ कि जिन लोगों को मैंने सोचा कि वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, जब मैं बहुत अपने बुरे बहुत समय से गुजर रही थी, उस समय उनको बड़ा अच्छा फील होता था कि हाँ ठीक है, बुरे समय से गुजर रही, क्या ही कर लेगी। और ग्रेजुएशन में भी बीए कर लिया, एमए करने चली तो वो ड्रॉप कर दिया। लेकिन आज जब मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत मैं पहले से बेटर हूँ फिज़िकली भी और हर चीज़ में, तो they are you know they they can not stand me, they are like कि हाँ कट लिए सबके सब। तो बस यही है कि इस तरीके के लोगों से आप भी अपनी लाइफ में you know दूर रहें और खुश रहें। Till then bye, take care.